स्वागत है दोस्तों आपका Fantasy Tips यूट्यूब चैनल पे, जहां पर आपको मिलेंगे फैंटेसी क्रिकेट से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन सबसे पहले और सबसे तेज। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं South Africa T twenty league के बारे में, जिसमें दो खतरनाक टीमों का मुकाबला होने वाला है, जो कि हैं Joburg Super King and Sunrisers Eastern Cape. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच की डिटेल की, पिच रिपोर्ट की, दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ मेरी टीम क्या होने वाली है फैंटेसी के लिए और दोनों ही टीमों के कौन से की प्लेयर्स होने वाले हैं, क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है कैप्टन वाइस कैप्टन का, और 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 आपके लिए स्पेशल टिप्स की कैसे आप बेस्ट टीम चुन पाएं। तो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपसे कोई भी मैच की डिटेल वीडियो मिस ना होने पाए। That is very important to make a good team. Okay guys, हम इस मैच में बात करेंगे Joburg Super Kings versus Sunrise Eastern Cape, जो की है JOH versus EAC. T twenty league है साउथ अफ्रीका की और ये पांच फरवरी को शाम को पांच बजे होगा। वेन्यू की बात करें तो द वैंडर्स स्टेडियम जोहान्सबर्ग में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो गाइज ये जो पिच है ना, ये थोड़ा धीमी तरफ हो सकती है क्योंकि ये ज़्यादातर बारिश के कारण ढकी हुई थी और यहाँ पर सतह संतुलित होगी, जिसमें से कि तेज़ गेंदबाजों को अच्छी मदद मिलेगी। वैसे ही साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया की जो पिचेस होती हैं वहाँ पे तेज़ गेंदबाजों को ज़्यादा अच्छी मदद मिलती ही मिलती है। बट हाँ, ये वाली जो पिच है थोड़ा सा ढकी हुई थी, इस वजह से थोड़ा धीमी ज़रूर हो सकती है, बट तेज़ गेंदबाजों को मदद मिलेगी। शुरुआत में बल्लेबाजी करना चुनौतीपूर्ण हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे गेंद पुरानी होती जाएगी ये आसान हो जाएगा। दोनों ही टीमें इस स्थान पर लक्ष्य का पीछा करना पसंद करेंगी। शुरुआती ओवर्स में गेंदबाज हावी हो सकते हैं, लेकिन एक बार जमने के बाद बल्लेबाज गेंदबाजों के लिए जीवन कठिन बना सकते हैं। सही बोल रहा हूं मैं। इस पिच पर 170 रन के ऊपर अच्छा टोटल कहलाता है। वहीं वेदर रिपोर्ट की बात करें तो देखिए इस मैच के दौरान बादल छाए रहेंगे, काफी बादल छाए रहेंगे। हमें बारिश में किसी रुकावट की उम्मीद तो नहीं है, लेकिन हाँ let's see क्या हो सकता है। जोहान्सबर्ग में पूरे मैच के दौरान तापमान 20 डिग्री से ऊपर रहेगा, that is very good. वहीं पे हम वैंडर्स स्टेडियम के रिकॉर्ड्स की बात करें तो यहाँ पे टोटल इकतालीस मैच खेले गए हैं। जिसने पहले बैटिंग की है उसने तेईस मैच जीते हैं, जिसने पहले बॉलिंग की है बाद में बैटिंग की है उसने अठारह मैच जीते हैं। टाई एक भी नहीं हुआ है। एवरेज स्कोर इस पिच का रहा है, इस मैदान का रहा है वन सिक्सटी फोर। वहीं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करें तो जोबर्ग सुपर किंग्स की होगी Faf du Plessis, R R Hendricks, J L du Plooy, D S Makhanya, D Ferreira, Romario Shepherd, K Verreynne, M S Wade, M Theekshana, G Coetzee, N Burger. वहीं पे सनराइज ईस्टर्न केप की बात करें तो A K Markram, S J Erwee, Jordan Hermann, T Stubbs, J T Smuts, M Jansen, R E van der Merwe, S S B Magala, J K Fuller, A M Rossington, O E G Baartman. दोस्तों यहाँ पे हम अगर टीम अपडेट की बात करें तो जोबर्ग सुपर किंग्स की टीम अपडेट के लिए देखिए, सुपर किंग्स के लिए कई खिलाड़ी दमदार फॉर्म में हैं और शीर्ष क्रम में कप्तान फाफ डुप्लेसिस हैं जो काफी अच्छे फॉर्म में हैं। महेश तीक्ष्णा और गेराल्ड कोएत्ज़ी की स्पिन जोड़ी जो है काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे देखा जाए तो मैथ्यू वेड जो कि टूर्नामेंट में शामिल हुए हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। उनका हाल ही के वर्षों में अच्छा टी ट्वेंटी में अच्छे रिकॉर्ड्स रहे हैं। सुपर किंग्स के लिए वास्तव में ये बहुत ही महत्वपूर्ण मैच होने वाला है। वो फिलहाल पॉइंट्स टेबल में चौथे स्थान पर है। यहाँ पर उन्हें अच्छा परफॉर्म करना होगा, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और वहीं पे अगर हम बात करें सनराइजर्स ईस्टर्न केप के टीम अपडेट की, तो दक्षिण अफ्रीका के कप्तान तेम्बा बाउमा के लिए साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का ये जो मैच है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उन्हें शुक्रवार को रीस टॉपले ने पहली गेंद पर आउट कर दिया था। और वहीं पे अगर हम बात करें सिसंडा मगला, रूफोल वैंडर वेरन और ओटनील वॉल्टमैन की गेंदबाजी तिकड़ी ने टूर्नामेंट में अब तक बत्तीस विकेट ली है। सनराइजर्स ईस्टर्न केप अंक तालिका में दूसरे स्थान पर है। नौ मैच में चार जीत, चार हार और एक का कोई नतीजा नहीं निकला। उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है और अपनी अच्छी फॉर्म को जारी रखना चाहेंगे। JOH versus EAC dream11 prediction की बात करें, दोनों टीमें हाल ही के मैचों में अच्छी फॉर्म में नजर आई हैं, लेकिन जोबर्ग मैच जीतने के प्रबल दावेदार हैं। अगर हम वहीं टॉस भविष्यवाणी की बात करें तो जो टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना चुनेंगे। पॉइंट्स टेबल की बात करें तो यहाँ पे प्रिटोरिया कैपिटल्स जो हैं सात मैच में पांच जीत के साथ और दो हार के साथ सबसे टॉप पे बनी हुई हैं। इनके पॉइंट्स तेईस यानी कि तेईस पॉइंट्स हैं। रन रेट भी इनका काफ़ी अच्छा है, प्लस में है। और सनराइजर्स ईस्टर्न केप की बात करें तो नौ मैच खेले हैं इन्होंने और चार जीते हैं, चार हारे हैं, उन्नीस पॉइंट्स हैं इनके। और पार्ल रॉयल्स की बात करें तो नौ मैच इन्होंने भी खेल लिए हैं, चार जीते हैं, चार हारे हैं, उन्नीस पॉइंट्स हैं इनके। जोबर्ग सुपर किंग्स जिनका मैच होने वाला है ये, तो जोबर्ग सुपर किंग्स ने आठ मैच खेले हैं, चार जीते हैं और तीन हारे हैं, अठारह पॉइंट्स हैं इनके। इनका रन रेट थोड़ा नेगेटिव में चल रहा है। वहीं पे अगर हम डरबन सुपर जायंट्स की बात करें तो इन्होंने नौ मैच खेले हैं, तीन जीते हैं और पांच हारे हैं। इनका एक का नो रिजल्ट रहा है, तो चौदह पॉइंट्स हैं इनके, रन रेट इनका माइनस में है। एम आई केप टाउन की बात करें तो इन्होंने आठ मैच खेले हैं, तीन जीते हैं और पांच हारे हैं, तो काफ़ी ख़राब कंडीशन में है, लेकिन ठीक है, थर्टीन पॉइंट्स इनके भी हैं और माइनस में रन रेट है इनका। वहीं अगर हम हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो JOH vs EAC के, तो इन्होंने एक मैच खेला है जिसमें से जो जोहानसबर्ग है उन्होंने मैच जीता है और बस वही रिजल्ट रहा है। अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करें तो JOH का win win lose win lose lose और EAC का lose win lose win win win. अब वहीं अगर हम बात करें JOH vs EAC fantasy tips की, तो पिच के व्यवहार को देखते हुए यहाँ शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों को चुनना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा और इस तरह की सतह पर आपकी फैंटेसी टीम में डेथ ओवर्स के गेंदबाजों का होना बहुत जरूरी है। विकेट कीपिंग में दोनों अच्छे हैं, आप किसी एक को चुन सकते हैं और इस पिच पर तेज गेंदबाज अहम भूमिका निभा सकते हैं। विनिंग प्रेडिक्शन की बात करें तो Joburg team Eastern Cape team पर भारी पड़ सकती है, इसलिए जोबर्ग के अधिक खिलाड़ियों को चुने। वहीं पे अगर हम कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो EAC के एडन मार्क्रम, एडन मार्क्रम का बल्ले और गेंद दोनों से शानदार सीजन रहा है। उन्होंने नौ मैचों में दो सौ छह रन बनाए हैं और आठ विकेट भी लिए हैं। JOH से फाफ डुप्लेसिस इस सीजन के बहुत ही अच्छे शानदार फॉर्म में हैं। उन्होंने आठ मैचों में एक सौ अड़तालीस की स्ट्राइक रेट से दो सौ सतहत्तर रन बनाए हैं। टॉप पिक्स की बात करें तो EAC के रोल्फ वैन डर मर्वे। देखिए खिलाड़ियों के नाम बड़े कठिन होते हैं, लेकिन ठीक है, मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए अच्छे से ले पाऊं। वहीं दोस्तों इस प्रतियोगिता में सात मैचेस में सात की औसत से उन्होंने चौदह विकेट लेकर अग्रणी विकेट लेने वाले खिलाड़ी, मतलब टॉप पे बने हुए हैं। इस मैच के लिए उनका टीम में होना बहुत अच्छी बात है। JOH की बात करें तो डोनवैन फरेरिया। वहीं पे अगर दोस्तों डोनावोन फरेरा ने आखिरी गेम में एक विकेट लिया था और अपनी बल्लेबाजी से पहले ही कुछ गेम को जिता दिया था, तो दोनों विभागों में इनको अच्छे पॉइंट्स मिलते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा है। वहीं पे अगर हम बजट पिक्स की बात करें तो दोस्तों EAC की तरफ से सिसांडा मगाला इस बीच के ओवरों में वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली रहते हैं और इस सीज़न में अब तक नौ मैचों में नौ विकेट ले चुके हैं। JOH की तरफ से गेराल्ड कोएट्जे गेराल्ड कोएट्जे ने छः मैचों में बारह विकेट झटके हैं और इस मैच के लिए एक आसान बजट विकल्प हो सकता है। वहीं पे अवॉइड these players की बात करें, किसको किसको अवॉइड करना, देखिए JOH से हमें नाड्री बर्गर, इनको नहीं लेना यार, बहुत महंगे खिलाड़ी हैं, कोई बहुत बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, इससे बेटर कोई दूसरा ले लो, वो अच्छा परफॉर्म कर जाए। EAC की तरफ से सिबोनेलो मखानिया, तो सिबोनेलो मखानिया निचले क्रम में बल्लेबाजी करते हैं और उन्हें बल्ले से ज़्यादा मौके नहीं मिले, इसलिए इन्हें छोड़ देना ज़्यादा बेहतर है। स्मॉल लीग की मेरी टीम क्या हो सकती है, तो यहाँ पे मैं तीन विकेट कीपर लूंगा। लो गाइस, मैंने तीन विकेट कीपर ले लिए इसमें। <laughs> जी हाँ, वेड, रोसिंगटन और फरेरिया। जी हाँ, देखिए एक तो मुझे काफ़ी सस्ते मिल गया रोसिंगटन, ठीक है, और दो भी जो है काफ़ी एवरेज हैं। वहीं पे बैट्समैन मैंने तीन लिए हैं जो काफ़ी महंगे महंगे हैं, फाफ डुप्लेसिस, मार्क्रम और स्टब्स। वहीं पे ऑलराउंडर मैंने दो लिए हैं, शेफर्ड और जॉनसन, और बॉलर्स मैंने तीन लिए हैं यहाँ पे, आर वेंडर और कोइट्जे और महेश तीक्ष्णा। वहीं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मार्क्रम को बनाऊंगा मैं कैप्टन, वाइस कैप्टन बनाऊंगा मैं आर वेंडर को, ठीक है। वहीं दूसरी जो मेरी स्मॉल लीग की टीम हो सकती है वो इस तरह से हो सकती है, जरा गौर से देखिएगा। यहाँ पे विकेट कीपर मैं वही तीन लूंगा, वेड और रोसिंगटन और फरेरिया। बैट्समैन मैं यहाँ पे लूंगा डुप्लेसिस को, मार्क्रम को और स्टब्स को, वही बैट्समैन है। और ऑलराउंडर्स में यहाँ पे शेफर्ड और जैनसन को भी लूंगा। बॉलर्स भी यहाँ पे मैं दो तो वही लूंगा, लेकिन एक मैं चेंज कर दूंगा, मंगाला को ले लूंगा कोइट्जे की जगह, ठीक है। अब यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन बदल दूंगा, मार्क्रम को कैप्टन तो बनाऊंगा लेकिन वाइस कैप्टन फाफ डुप्लेसिस को बना दूंगा। ग्रैंड लीग की भी मेरी दो टीमें हैं, तो ग्रैंड लीग की पहली टीम जो होगी आ, उसमें मैं रखूंगा रोशिंगटन को और फरेरिया को विकेट कीपर में। अब यहाँ पे मैं रोशिंगटन को वाइस कैप्टन भी बनाऊंगा, ठीक है। और बैट्समैन मैं यहाँ पे चार रखूंगा, हेंड्रिक्स, फाफ डुप्लेसिस, मार्क्रम और एल ड्यू ब्लॉय, और साथ में एक ऑलराउंडर रखूंगा जैनसन को, और बॉलर्स मैं यहाँ पे चार रखूंगा, आर वेंडर और बार्टमैन और कोटजे और महेश तीक्ष्णा। अब गाइस जो दूसरी मेरी टीम होगी ना, उसमें मैं विकेट कीपर तो दोनों सेम रखूंगा, इसके अलावा बैट्समैन में मैं यहाँ पे एक कम कर दूंगा, डुप्लेसिस को रखूंगा, बाहुआ को रखूंगा, मार्क्रम को रखूंगा, ठीक है।
और ऑलराउंडर में मैं यहाँ पे एक बढ़ा दूंगा, स्मर्ट्स को रखूंगा, जेंसन को रखूंगा और बॉलर्स में यहाँ पे चार ही रखूंगा। और यहाँ पे कुछ बदलाव भी हैं बॉलर्स में, आ, मैं रखूंगा आरवेंडर को और मगाला को, कोइट्जे को और तीक्ष्णा को, ठीक है। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो फाफ डुप्लेसिस को बनाऊंगा कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाऊंगा जेंसन को। और पहली वाली ग्रैंड लीग में मैं कैप्टन बनाऊंगा फाफ डुप्लेसिस को, लेकिन वाइस कैप्टन बनाऊंगा रॉशिंगटन को। तो गाइज ये थी मेरी टीम है और ये थी match details. Best of luck for the match. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट मैच में। बाय।